हेलो दोस्तों, आज हम लोग divisibility रूल पढ़ेंगे। divisibility रूल हम दो का पढ़ेंगे, टू का। मतलब divisibility का मतलब हिंदी होता है विभाजकता। हम चेक करेंगे कोई भी डिजिट, कितना भी बड़ा डिजिट क्यों ना हो, दो से कैसे कटेगा। जिस संख्या के अंत में, जिस संख्या के अंत में, जिस संख्या के अंत में दो, चार, छः, आठ और ज़ीरो रहे, वो वो संख्या दो से कट जाएगा। इसका मतलब ये अगर कोई भी संख्या, जैसे कि हम दो six two eight, two four six eight, अगर हमको पूछ देगा कि दो, ये divisibility दो से कटेगा या नहीं, तो इसके अंत में आठ है तो ये दो से कटेगा। कितना भी बड़ा अंक क्यों न ले दे, लास्ट में कितना ज़ीरो, इसीलिए ये दो के पहाड़ा में आएगा, यानी कि ये दो से डिविजिबल हो जाएगा। सात आठ फोर सिक्स एट, लास्ट में एट है, इसीलिए ये डिविजिबल टू से डिविजिबल होगा। Two four three six, last में सिक्स है, इसीलिए ये थ्री से डिविजिबल होगा। यानी divisibility रूल मतलब होगा कि कितना भी बड़ा अंक क्यों ना ये दो से कटेगा नहीं, तो ये दो का divisibility रूल है। अब हम लोग divisibility रूल थ्री का देखेंगे। डिविज divisibility by three, three का चेक करने का क्या नियम है? थ्री का चेक करने का रूल है, जैसे कि पहले हम कोई भी अंक लिख दिए तो इसको कैसे चेक करें कि तीन के तीन से कटेगा कि नहीं, तो सब अंक को टोटल जोड़ देंगे तो नौ नौ, जैसे कि सबको जोड़ देंगे तो सबको जोड़ने में कितना आ रहा है, नौ नौ अठारह, अठारह और चार बाईस, बाईस आठ तीस चौ छत्तीस, तो छत्तीस तीन के पहाड़ा में आता है, तो हाँ आता है, कितना बार, बारह बार में, यानी कि सबको जोड़ दिया और वो तीन से कट गया, यानी कि पूरा अंक भी तीन से कट जाएगा। वो जैसे इतना लिख दिए तो इसको चेक करेंगे कि डिविजिबल बाई थ्री है कि नहीं, तो कैसे चेक करेंगे, जैसे कि सबको जोड़ देंगे, अगर जोड़ने के बाद वो तीन के तीन से कट जाता है तो ये पूरा अंक भी तीन से कट जाएगा। वैसे तो कर ही सकते हैं, एक नियम और है, जैसे नौ, नौ तीन से कटता तो हाँ कटता, इसको काट दिए, छः तीन से कटता तो हाँ कटता है, तीन कटता है हाँ कटता है, नौ कटता तो हाँ कटता है, पाँच नहीं कटता, यानी कि सब पे जोड़ने पर लास्ट में जो भी आएगा वो तीन से नहीं कटेगा, इसीलिए तीन से डिविजिबल नहीं होगा। ऐसे भी जोड़ सकते हैं, nine six five nine three था ना, तो नौ नौ अठारह, अठारह, अठारह अच्छो चौबीस, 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 चौबीस पाँच उनतीस, और उनतीस और तीन तीस और दो बत्तीस, बत्तीस बटा थ्री, दो से नहीं, तीन से नहीं ना कटता है, इसीलिए नोट डिविजिबल बाई थ्री होगा, इतना क्या होगा, इतना तीन से नहीं कटेगा। ऐसे भी कर सकते हैं, या फिर जैसे कि फाइव एक और लिखते हैं five nine six five nine three, तो आसान बनाने के लिए इसे नो है तो ये तो तीन से कटता तो इसको ऐसे ही खत्म कर दिए, छः तीन से कटता खत्म, नौ तीन से कटता खत्म, तीन तीन पाँच पाँच दस, दस बटा तीन नहीं कटेगा, तो ये इतना अंक तीन से नहीं कटेगा। तो पूरा जोड़ने का, अगर हम लोग जोड़ना चाहते हैं तो जोड़ के भी कर सकते हैं और ऐसे भी हो जाएगा। अब हम लोग डिविजिबिलिटी बाई फोर चेक करेंगे। फोर चेक करने का क्या रूल है, जैसे कि कोई भी हम डिजिट लिख दिए four six five zero four, तो लास्ट वाला दो अंक, क्या लास्ट वाला टू डिजिट अगर फोर से डिविजिबल है तो ये पूरा डिजिट फोर से डिविजिबल होगा। तो लास्ट वाला टू डिजिट फोर है तो ये चार से भागा लग जाएगा, तो ये पूरा अंक four six five zero four भी चार से डिविजिबल होगा। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे three four six eight four eight four, तो लास्ट वाला फोर से डिविजिबल है, हाँ बिल्कुल है, चार दुनिया आठ है, एक बार में चार, लास्ट वाला फोर से कट रहा, इसीलिए ये पूरा अंक भी क्या होगा, ये जो three four six eight four लिखे ना, ये पूरा अंक भी फोर से कटेगा। जैसे three five eight nine two, last वाला फोर से डिविजिबल है तो काट के देख लेंगे, दो बार में आठ और बारह, चार तिया बारह, हाँ ये कट जाएगा, यानी कि नाइन्टी टू फोर से डिविजिबल है तो यानी कि पूरा अंक भी फोर से डिविजिबल होगा। उम्मीद करते हैं फोर का डिविजिबिलिटी रूल आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब देखिए divisibility divisibility by five, divisibility by five check करने का क्या नियम है, जिस संख्या के अंत में जीरो और फाइव हो, जिस संख्या के अंत में, जिस संख्या के अंत में जीरो और फाइव हो वो संख्या पांच से कटेगा। जैसे में देख लीजिए दस पचास साठ, कहेगा कि पांच से कटता कि नहीं, तो लास्ट में जीरो है तो हाँ भाई पांच से कटेगा। Four zero five, four zero five eight zero five है तो फाइव है तो ये पाँच से कटेगा, तो लास्ट में फाइव है तो ये पाँच से कटेगा। को कितना भी बड़ा अंक क्यों ना, फाइव फाइव दो तो लास्ट में फाइव है कटेगा। पाँच का बहुत आसान है डिविजिबिलिटी रूल। अब हम लोग देखेंगे डिविजिबिलिटी रूल छः का।